लखीमपुर खीरी के इंडो नेपाल की तराई में स्थित दुधवा टाइगर रिजर्व हर साल की तरह इस साल भी प्रवासी परिंदों से गुलजार होना शुरू हो गया है। एक बार फिर दुधवा परिंदों की कलरव से गूंजने लगा है, जिसकी जानकारी मिलते ही सैलानियों में खुशी की लहर दौड़ गई है और एक बार फिर देश विदेश से सैलानी प्रवासी परिंदों के दीदार करने और उनकी मनमोहक कलरव सुनने के लिए दुधवा पार्क खुलने का इंतजार कर रहे हैं। उधर प्रवासी परिंदों के आने का सिलसिला शुरू होने की जानकारी मिलते ही पार्क प्रशासन ने यहां आने वाले सैलानियों के साथ ही हजारों मेहमान पक्षियों के स्वागत और सुरक्षा की तैयारियां शुरू कर दी है। और यही नहीं, पार्क के अंदर जो कॉटेज बनाए गए हैं उनको भी प्रवासी परिंदों का नाम दिया गया है। आपको बता दें कि यह प्रवासी परिंदे सर्दियों में ही दुधवा में आते हैं, क्योंकि जब ठंडे देशों के जलाशयों में बर्फ जम जाती है तो ऐसे में इन परिंदों के भोजन और आवास की समस्या पैदा हो जाती है। तब यह परिंदे लगभग 15,000 किलोमीटर की दूरी तय कर भारत समेत अन्य गर्म देशों की ओर रुख करते हैं। साथ ही आपको बता दें कि ये प्रवासी पक्षी नवंबर से फरवरी तक 4 माह प्रवास कर प्रजनन करते हैं, जिसके कारण इन दिनों तराई के जलाशय प्रवासी पक्षियों से गुलजार हो जाते हैं। रंग बिरंगी प्रवासी परिंदों का कलरव प्रकृति और पक्षी प्रेमियों को अपनी ओर आकर्षित करता है। यूरोपीय देशों के अलावा मध्य एशिया, चीन, तिब्बत, साइबेरिया, लद्दाख आदि स्थानों से बड़ी संख्या में जलीय पक्षियों के झुंड तराई के जलाशयों में आते हैं। परिंदों में Siberian, Eurasian, spoonbill, Eurasian wigeon, northern finch, northern shoveler, red crested pochard आदि शामिल है। दुधवा टाइगर रिजर्व के डायरेक्टर संजय पाठक ने बताया कि आने वाले मेहमान परिंदों की सुरक्षा और उनके भोजन का पार्क प्रशासन पूरी तरीके से ख्याल रखा जाता है, क्योंकि यह प्रवासी परिंदे हजारों किलोमीटर की दूरी तय करते हैं। रंग बिरंगे प्रवासी परिंदों का कलरव प्रकृति और परिंदे प्रेमियों को अपनी ओर आकर्षित करता है। बर्ड वॉच के शौकीन और पक्षियों की गतिविधियों का अध्ययन करने वाले लोग भी इन दिनों जलाशयों के इर्द गिर्द डेरा डाल देते हैं। स्थानों से बड़ी संख्या में जलीय पक्षियों के झुंड तराई के जलाशयों में आते हैं, जिसमें लखीमपुर खीरी की सेमरई झील, नगरिया झील, मैनहन झील, रमिया बेहट झील, महमदाबाद, शारदा नहर का सीपेज वाला क्षेत्र, किशनपुर सेंचुरी के झादी ताल, शारदा बैसाज, शारदा नहर, दुधवा नेशनल पार्क में सुहेली नदी और विभिन्न तालाबों समेत दर्जनों जलाशयों में प्रवासी परिंदे 4 माह के लिए आशियाना बनाते हैं।
जहां उन्हें प्राकृतिक आवास और भोजन मिलता है।
इंडो नेपाल पर बसे दुधवा टाइगर रिजर्व में एक बार फिर प्रवासी पक्षियों का आना जाना शुरू हो चुका है, जिससे पंछी प्रेमियों में खासी खुशी का माहौल देखा जा रहा है। आपको बता दें, शरद ऋतु के शुरू होते ही यह प्रवासी पंछी हजारों किलोमीटर का सफर तय करके दुधवा के पास बने तालाबों और झीलों में अपना आशियाना बनाते हैं। वहीं सुरक्षा के मद्देनजर पार्क प्रशासन ने भी जगह-जगह कैमरे लगवाए हैं और साथ ही झीलों और तालाबों की भी सफाई करवा दी है।
मेरा नाम आसिफ हुसैन है। मैं यहाँ पास में ही दुधवा के कुछ ही किलोमीटर पे मेरा घर है और मैं अक्सर यहाँ आया जाया करता हूँ। प्रकृति से लगाव होने की वजह से हम और हमारे फ्रेंड, फैमिली सभी लोग अक्सर यहाँ पे आते हैं। जैसा कि आप लोग देख रहे हैं कि ठंड की धीमी धीमी शुरुआत हो चुकी है और यहाँ पे भी आपने देखा होगा कि पक्षियों का, साइबेरियन पक्षी जो है वो भी हज़ारों किलोमीटर का सफ़र तय करके यहाँ तक के आ चुके हैं, पलायन कर चुके हैं वहाँ से, क्योंकि अधिकतर वहाँ पे उनके हिसाब से वातावरण नहीं रह जाता, तो हमारे दुधवा का वातावरण उनके अनुकूल होता है। तो यहाँ पर हर साल की तरह बर्ड वॉचिंग होना शुरू हो गई है। हमारे यहाँ दुधवा राष्ट्रीय उद्यान तो वैसे भी हर जगह फेमस है और यहाँ पे पर्यटक भी बहुत दूर दूर से आते हैं यहाँ पर। और पक्षियों की रही बात तो वो बंगाल फ्लोरिकन है और हमारे साइबेरियन पक्षी, तो मतलब इस समय जो होता है ठंड की शुरुआत होती है, यहाँ पे आना जाना उनका शुरू हो जाता है। उनको देखने के लिए बहुत दूर दूर से लोग आते हैं।